UP के Kanpur से एक डरा देने वाली तस्वीर सामने आई है। वहां एक मिठाई की दुकान में लगी आग में झुलसकर दो लोगों की मौत हो गई। बताया ये जा रहा है कि देर रात उस दुकान में कुछ लोग मिठाई बनाने का काम कर रहे थे।
इसी दौरान दुकान में आग लग गई, जिसने देखते ही देखते विकराल रूप ले लिया। आग की खबर मिलते ही वहां अफरा तफरी मच गई। वहां से सामने आई तस्वीरों में दुकान से आग की ऊंची लपटें निकलती दिखाई दी, जिसके बाद फौरन इसकी सूचना फायर ब्रिगेड को दी गई, जिसकी 10 गाड़ियां मौके पर पहुंची और आग बुझाने के काम में जुट गई। इस हादसे में दो लोगों की मौत हो गई, जबकि एक शख्स गंभीर रूप से घायल हो गया,
कि दो कैजुअल्टी हुई हैं, एक इंजर्ड हुआ है।
जिसे अस्पताल में भर्ती कराया गया। बताया गया कि दुकान में घी और तेल के होने की वजह से आग काफी तेजी से फैली, जिसे बुझाने में दमकल कर्मियों के पसीने छूट गए। हालांकि कुछ देर की मेहनत के बाद फायर ब्रिगेड की टीम ने आग पर काबू पा लिया।
सौ बात की एक बात यह कि इस दुकान में रात के वक्त मिठाई तैयार करने के लिए कुछ मजदूर रुके हुए थे और वो काम करने के बाद दुकान में ही सो गए, जिससे वो हादसे का शिकार हो गए। हालांकि आग किस वजह से लगी इसका पता नहीं चल पाया है, लेकिन इस भयानक आग में झुलसने से दो लोगों की मौत हो गई।